Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, आप लोग जो चीज का डिमांड कर रहे थे आज अगेन आप लोग के लिए वो डिमांड को फुलफिल करने के लिए लेकर आ चुका हूं। और आज का वीडियो होने वाला है हमारे फिफ्थ से लेके एट्थ तक के स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। जी हां दोस्तों, जो चीज आप लोग मांग रहे थे कंटिन्यूसली, कल मैंने एक लाइव सेशन कंडक्ट किया था, उसमें भी काफी सारे जो कमेंट्स थे छोटे बच्चों के वो ये थे कि सर आपने टेंथ स्टैंडर्ड के लिए टाइम टेबल बना के दे दिया, पूरा Morning से लेकर Night तक का शेड्यूल दे दिया, इलेवेंथ को दे दिया, इवन नाइन्थ स्टैंडर्ड को भी दे दिया, तो यार हमारे कब आएंगे, छोटे बच्चों के बारे में सोचो। और दोस्तों मैं ही वो सर हूं यार जिन्होंने छोटे बच्चों के बारे में सबसे पहले सोचा था, भूलना मत ये चीज। तो आप लोगों को कैसे पीछे छोड़ सकता था। तो पहले हमने बड़े स्टैंडर्ड से स्टार्ट किया, लेकिन आप लोग के लिए भी टाइम टेबल आ चुका है आज के दिन। ये वीडियो अगर आप देख लेते हो तो आपको कितने बजे उठना है, Morning में क्या स्ट्रैटेजी बनानी है, किस प्रकार के सब्जेक्ट्स को चूज करना है, कितना टाइम पढ़ना है, कितना ब्रेक लेना है, कितने बजे खाना है, ये सब चीज अगर आप एक जानकारी के तौर पे लेना चाहते हो तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। और ये जो स्ट्रैटेजी जो मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं, अगर आप एज it is follow कर सकते हो तो वेल एंड गुड, लेकिन इसमें आप थोड़ा बहुत चेंजेस करके अपना भी एक शेड्यूल बना लोगे ना तो सबसे घातक हथियार होगा वो आपके लिए। और ट्रस्ट मी, वो चीज को अगर अपना के आप उस पर थोड़ा वर्कआउट कर लोगे ना, डेफिनेटली आपने जो सोचा होगा ना कि मुझे इतने परसेंटेज लाने अपने बोर्ड एग्जाम में, या फिर मुझे इतने परसेंट लाने अपने फाइनल एग्जाम में, या फिर मुझे ये करियर चूज करना है, तो यार डेफिनेटली वो रास्ते पे ऑटोमेटिकली पहुंच जाओगे और सक्सेस ज्यादा देर मतलब ज्यादा दूर नहीं रहेगी आप लोग के लिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना किसी देरी के ये वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली बात क्या है ये वीडियो, that is Morning से रात तक का Study Schedule. जो लोग कंफ्यूज होते हैं, छोटे बच्चे खासकर फिफ्थ से लेकर एट्थ स्टैंडर्ड के बच्चे, उनको पता नहीं होता है कि हम एक स्ट्रैटेजी कैसे बनाएं। ठीक है ना, बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। तो इस चीज को यहां पे मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं और इसी प्रकार के कई सारे वीडियोस हमने ऑलरेडी बनाए हुए हैं, आप चेकआउट भी कर सकते हो जाके। ठीक है, तो सबसे पहले it is time table for fifth to eighth standard students only. Already ninth का दिया हुआ है, टेंथ का दिया हुआ है, इलेवेंथ का दिया हुआ है, आप जाके हमारे चैनल पे चेक कर सकते हो। तो हमने आपके पूरे दिन को तीन हिस्सों में डिवाइड किया है, that is Morning, afternoon, Night, जैसा कि हम हमेशा करते हैं। तो सबसे पहले Morning की अगर मैं बात करूं, अगर आप एक टॉपर किस्म के इंसान हो या फिर अगर आपको एक टॉपर बनना है तो definitely you have to wake up early in the Morning. हमने बचपन में एक चीज सिखाया जाता था, you should have to wake up early in the Morning so that you can finish your work as early as possible. हमें यही चीज बताते हैं ना बचपन से कि आप जितने जल्दी उठोगे आपका काम उतनी जल्दी खत्म होता है, करेक्ट है। लेकिन क्या होता है ना, हम चीजें धीरे धीरे भूल जाते हैं। तो आप भी लगभग फिफ्थ से लेकर एट्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो, तो मुझे लगता है आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो Morning के टाइम पे लेट उठते होंगे। हाँ, जो स्कूल जाने वाले हैं, जैसे कि जिसका Morning में स्कूल होता है, सात बजे से स्कूल होता है, वो लोग शायद जल्दी उठ जाते होंगे, छह बजे उठ जाते होंगे। लेकिन मैं यहां पे कंसीडर करके चल रहा हूं कि लोग यहां पे Morning में स्कूल जाते हैं, लेकिन जिसका भी दोपहर में स्कूल है या फिर जो भी अल्टरनेट टाइमिंग है वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना टाइम टेबल को। ठीक है, मैं पहले ही बता देता हूं कि बहुत सारी चीजें मैंने बार बार बोली हुई है आपको कि हमें यहां पे जो हमारे स्टूडेंट्स है वो सब अलग अलग टाइमिंग पे स्कूल जाते हैं। ठीक है, तो हमने एक कॉमन टाइम रखा है जो कि है Morning का टाइम। ठीक है, सात से लेकर बारह का टाइमिंग जो ज्यादातर लोग जाते हैं। ठीक है ना, वो रखा हुआ है। लेकिन आपका अगर दोपहर में होगा तो दोपहर में आप उसको शिफ्ट करके आप टाइमिंग चेंज कर लेना, कोई परेशानी नहीं होगी। मैं पहले बता देता हूं, आप पहले इसको ध्यान से सुन लो, समझ लो, फिर आपको ऑटोमेटिकली समझ में आएगा कि कैसे चेंज करना है। तो सबसे पहले अगर आप टॉपर बनना चाहते हो, 90% मार्क्स स्कोर करना चाहते हो, तो आपको 5 बजे डेफिनेटली उठना पड़ेगा। इससे फायदा क्या होगा, अगर आप Morning में 5 बजे उठ जाते हो, अलार्म लगा के उठो, मम्मी को बोलो कि मुझे उठा दे, लेकिन कैसे भी उठो, 5 बजे उठो, थोड़ा सा 15-20 मिनट खुद को टाइम दे दो तैयार होने में। तैयार मतलब कैसा, मुंह हाथ धोने में, नहीं तो आप उठो और बुक लेके बैठ जाओ तो नींद आ जाएगी। तो उठो, सबसे पहले जाओ, थोड़ा फ्रेश हो लो। अगर आपके पास घर में वॉकिंग करने का जगह है, थोड़ा 10 मिनट वॉकिंग कर लो, थोड़ा वार्म अप वगैरह कर लो, ठीक है ना। छोटा मोटा जो बेसिक एक्सरसाइज होते हैं ना, जो हमारे स्कूल में भी सिखाते हैं, वो आप कर लो, तो बॉडी हीट अप हो जाएगी। थोड़ा पानी अच्छे से पी लो, चाय मिल जाता है तो वेल एंड गुड। मतलब अभी आप बच्चे हो तो मैं चाय रिकमेंड नहीं करता हूं, लेकिन आपको जो भी अच्छा लगता है, दूध पीना अच्छा लगता है, तो आप दोस्तों वो चीज फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो 5 बजे उठ के वो चीज फॉलो करना। अब 5 से लेकर 7 तक आपको सिर्फ स्टडी करनी है और इसी में आपको वो आपका ब्रेक भी ले, जो लेना है वो ले लेना। यानी कि 5 बजे उठ के तुरंत नहीं पढ़ना है, आप 15-20 मिनट ले लो, आधा घंटा भी लोगे तो भी चलेगा। मतलब उसके बाद आपको 7 बजे तक अप टू 7 तक सिर्फ और सिर्फ स्टडी करनी है। समझ में आ रहा है? ये आपका पहला Study Schedule है। अब स्टडी में क्या करनी है, तो जो याद करने वाले सब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि एसएसटी और साइंस, ये दो सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिसको हमें लर्न ज्यादा करना पड़ता है, याद करना पड़ता है। What is your name, what is your name, ऐसा याद करते हैं ना, ठीक है। तो याद करना पड़ता है, कंसेप्चुअल नॉलेज समझ के और उसका जो पैटर्न है वो याद करना होता है। तो याद वाली जो चीजें होती है ना, वो Morning में बहुत बेहतरीन तरीके से होती है, ये आप जानते हो दोस्तों। तो Morning का टाइम हमारे लिए बहुत ज्यादा फ्रेश होता है, माइंड एकदम अच्छे से काम करता है, हॉर्मोन्स बहुत बॉडी में अच्छे तरीके से रिलीज होते हैं। दूसरा, डिस्टर्बेंस ज्यादा नहीं होता है, थोड़ा मोटा डिस्टर्बेंस होता है लेकिन उससे ज्यादा डिस्टर्बेंस नहीं होता। ना टीवी चल रहा होता है, ना आपके घर में कोई बच्चे खेल कूद के शोर मचा रहे होते हैं, ये इस प्रकार का नहीं होता है। तो आपके पास डिस्टर्बेंस नहीं रहता है, तो आप याद करने वाले सब्जेक्ट यानी social study, history, geography, civics या फिर साइंस जैसे सब्जेक्ट्स को आपको लर्न करना है। तो मेरा रिकमेंडेशन आपके लिए एसएसटी का रहेगा ज्यादातर। सुबह के टाइम आप Morning में एसएसटी यानी हिस्ट्री, ज्योग्राफी जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ सकते हो। दूसरा, ये चीज होने के बाद अब मैं ये मान के चलता हूं, मैंने एक जस्ट एजम्पशन लिया है क्योंकि मैंने एक वोटिंग करवाया था जिसमें से कई सारे लोग Morning में स्कूल जाते हैं 12 बजे तक, 1 बजे तक घर पे रिटर्न भी आ जाते हैं, ठीक है। तो मैं मान के चलता हूं कि आप 7 से लेकर 12 तक जो है वो स्कूल में होंगे, मैं ऐसा मान के चलता हूं। लेकिन हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट का जो टाइमिंग होगा वो अलग होगा, तो आप लोग क्या कर लेना, चेंज कर लेना उसके अकॉर्डिंगली। तो अगर आप लोग का 7 से 12 स्कूल नहीं है, देखो बाकी लोग के लिए तो मैंने बता दिया कि 5 बजे उठ जाओ, 5 से 7 पढ़ लो एंड 7 बजे से स्कूल चले जाओ, ठीक है ना। थोड़ा और पहले से जो भी आपका टाइमिंग रहेगा, आधा घंटा लगता है तो 6:30 बजे निकल जाओ, कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन जिसका 7 से 12 स्कूल है वो तो स्कूल में बिजी रहेगा 7 से 12 में, लेकिन जिसका स्कूल 7 से 12 में नहीं है तो वो क्या करेगा, वो 7 बजे से 9 बजे तक ब्रेक ले सकता है। मतलब ये जो आपका टाइमिंग है 5 से 7 आपने पढ़ाई किया था ऑलरेडी, तो आप 7 से 9 ब्रेक ले लो। समझ में आ रहा है पैटर्न में क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं? जो स्कूल चला गया वो तो स्कूल में ही है अभी, लेकिन जो स्कूल नहीं गया है वो तो घर पे ही है ना। तो अब वो क्या करेगा, 7 बजे, तो 7 बजे वो ब्रेक ले लेगा, यानी 7 से लेकर 9 आपको आराम कर लेना है, खाना खा लेना है, लंच जो भी आप करते हो, ब्रेकफास्ट जो भी करते हैं, माफ कीजिएगा, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करते हो वो कर लो, खेलना है, गेम्स खेलना है, टीवी देखना है, जो भी करना है ये 7 से 9 में कर लो, ठीक है ना। मैं किसके लिए बता रहा हूं, फॉर नॉन स्कूल गोइंग, जो भी स्कूल नहीं जा रहे उस टाइम पे उसके लिए बता रहा हूं, ठीक है ना। इस समय अब 9 से 11 में आपको क्या करना है, आपके पास फिर भी टाइम बचा है ना, 7 से 9 आपने ब्रेक ले लिया, फिर भी आपके पास टाइम है अभी स्कूल जाने के लिए, तो समझ लो आपके पास टाइम है, तो 9 से 11 आपको हमारे वीडियोस देख लें।
इससे क्या बेनिफिट होगा, आपके जो कंसेप्चुअल नॉलेज है वो क्लियर हो जाएंगे। समझ लो कि आपको दोपहर में आके कोई चैप्टर्स पढ़ना है, रात को आके कोई चैप्टर्स पढ़ना है, तो उसी चीज का वीडियोस आप देख लो। जैसे कि आज मैंने डिसाइड किया कि मैंने, मेरे को एट स्टैंडर्ड का साइंस का पहला चैप्टर पढ़ना है, तो वो पहले चैप्टर का दो या तीन वीडियोस होंगे, तीन चार वीडियो लेक्चर्स होंगे हमारे JR Tutorials चैनल्स के ऊपर। हमारे पूरे सिलेबस कंप्लीट है जैसा कि आप जानते हो हर सब्जेक्ट का, तो उसको निकालो और वीडियोस देख लो। ज्यादा से ज्यादा आधा घंटा लगेगा, एक घंटा लगेगा, तो भी हमने दो घंटे का स्लॉट दिया हुआ है, तो ये दो घंटे में आराम से सिर्फ वीडियोस देख लो, चार पांच वीडियोस देख लोगे, माइंड में कंसेप्ट घुस जाएगा। अब वही कंसेप्ट का यूटिलाइजेशन आप दोपहर में या फिर शाम को कर सकते हैं। तो बस आपको अभी इतना काम करना है Morning के टाइम पे, समझ में आ गया। अब आ गया आफ्टरनून का सेशन। तो समझ लो जो बच्चे स्कूल गए थे वो स्कूल से रिटर्न भी आ जाएंगे, तो समझ लो वो बारह बजे स्कूल में, स्कूल से रिटर्न घर पे आ जाते हैं। Let's suppose, तो बारह बजे जब आ जाते हैं तो बारह से एक आप क्या कर लो, ब्रेक ले लो, या फिर एक बजे भी आप आते हो तो एक घंटा ब्रेक ले लेना, ठीक है, कोई परेशानी नहीं होगी। तो स्टार्टिंग में जैसे स्कूल से आते हो थोड़ा ब्रेक ले लो, उसमें आपका लंच वगैरह कर लो, थोड़ा सा टीवी देख लो, जो भी आप टाइम पास करना चाहते हो वो कर लो। अब उसके बाद का जो दो घंटा होगा, यानी कि मैंने मान के चला कि एक बजे से लेकर तीन बजे तक का जो टाइम है वो सिर्फ और सिर्फ स्टडी करना है। अब ये स्टडी में भी सेम मैं क्या बता रहा हूं, watch videos plus learn concept. Video सामने रखो, एक बुक और पेन ले लो साथ में, उसमें कंसेप्ट जो भी आपको समझ में आ रहा है, बुलेट पॉइंट्स, जो शॉर्ट पॉइंट्स होते हैं ना, हाँ राहुल सर ने ये बताया तो लिख लो उसको, पॉइंट्स लिख लो। एंड मैं सिर्फ हमारे चैनल को रिकमेंड नहीं करता, there are so many other channels. आप अगर मुझे फॉलो करते हो तो मुझे बहुत खुशी होगी, लेकिन बहुत सारे अदर, अदर टीचर्स भी अगर आप उनको देखते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो जो जैसा फॉलो करता है मैं उसको बोल रहा हूँ, ठीक है, जरूरी नहीं है। तो हमारे चैनल पे तो आप जानते हो कि हमारा पूरा सिलेबस आपके लिए दो साल से हम कंटिन्यूसली बना रहे हैं और कंप्लीट करके रखा हुआ है हमने, ठीक है, तो आप देख सकते हो। तो watch videos plus learn concept and tricks, जो भी ट्रिक्स होते हैं, जैसे कुछ शॉर्टकट मेथड्स हो गया, हमने हमारे मैथ्स ट्रिक्स के वीडियोस भी अपलोड किए, साइंस के फंडा वीडियो सीरीज अपलोड किए, तो वहां से आपको मिल जाएंगे। मैथ्स के फॉर्मुलेस आप लर्न कर लो, हिस्ट्री में इवेंट्स होते हैं, शिवाजी महाराज का जन्म कभी हुआ, कहां हुआ, इस प्रकार के जो इवेंट्स होते हैं वो याद रख लो, ठीक है। अब आपने ये जो स्टडी किया वो आराम वाला स्टडी किया, मतलब सिर्फ वीडियोस देखा है और छोटा मोटा लिखा है, याद नहीं किया है, तो आपका दिमाग जो है हैंग नहीं हुआ रहेगा, अभी आपका दिमाग एकदम अलर्ट रहेगा, ठीक है ना। अब तुरंत बाद आ जाओ, एक घंटा सिर्फ आपको हार्ड कोर स्टडी करना है, मतलब वीडियोस देखने के तुरंत बाद सिर्फ एक घंटा तीन से चार आपको हार्ड कोर स्टडी करना है। अब ये हार्ड कोर स्टडी मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि यहां पे आपको साइंस सब्जेक्ट लर्न करना है, क्योंकि आपने यहां पे वीडियोस देखा, उसके कुछ कंसेप्ट याद कर लिया, अब कंसेप्ट आपको पता रहेगा। लेट सपोज एसिड क्या होता है, बेस क्या होता है, ठीक है ना, तो आपका उसका कंसेप्ट पता है, लेकिन आपने उसको लर्न भी करना है, क्योंकि एग्जाम में तो आप लिखोगे ना, तो लर्न करना पड़ेगा आपको ये एक घंटा। और एक घंटा में मैं बोल गारंटी के साथ बोल सकता हूं कि आधा चैप्टर तो इजीली एक घंटे में आप कवर कर सकते हो, और जो स्मार्ट होगा वो एक घंटे में एक चैप्टर कर लेगा, क्योंकि उसने ऑलरेडी कंसेप्ट यहां से पढ़ लिया था, ठीक है, तो वो आप कर सकते हो। एक बार चार बज गए, तीन से चार एक घंटा थोड़ा अच्छे से हार्डकोर स्टडी कर लिया साइंस सब्जेक्ट का। अब आ जाओ चार से छह के टाइम में, चार से छह आपको ब्रेक ले लेना है, बिल्कुल चिंता नहीं करना है, भूल जाओ दुनियादारी, पढ़ाई बाजू में रख दो, बुक्स बंद करके बाजू में रख दो, चुपचाप चले जाओ, ब्रेक ले लो, जो काम आपको अच्छा लगता है आप करो, उसमें आपको स्नैक्स खाने हैं, ब्रेकफास्ट करना है, जो भी करना है करो।
मूवी देखने जाना है, मतलब मूवी देखने मतलब थिएटर की बात नहीं कर रहा, मतलब आप घर में टीवी में मूवी देख रहे हो, मोबाइल चला रहे हो, गेम्स खेल रहे हो, जो भी करना है करो, लेकिन डिस्ट्रैक्शन नहीं होना कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने चार से छह में मैंने जो बोला है करने के लिए वो आप कर रहे हो, लेकिन उसके बाद जो टाइमिंग मैंने बोला है वापस आ जाओ तो वापस नहीं आ रहे हो, ये गलत हो जाएगा। तो एक ब्रेक जो मैं दे रहा हूँ ये चार से छह मतलब चार से छह ही होना चाहिए, छह बजा घड़ी में तुरंत भाग के आ जाओ वापस से घर पे पढ़ाई करने के लिए। तो छह बज गया, ब्रेक हो गया, अब खत्म, ब्रेक खत्म, आपने एंजॉयमेंट कर लिया, चलो माइंड भी रिलैक्स हो गया। अब फिर से माइंड रिलैक्स हो गया तो अब आ जाओ नाइट के शेड्यूल पे। तो नाइट के शेड्यूल में सबसे पहले छह से सात, जो जैसे आप नॉर्मली इधर से ब्रेक लेके आओगे तो आपका जो माइंड होगा वो फ्रेश होगा। तो छह से सात में आप रिवाइज करो, क्योंकि आपने Morning में जो पढ़ा, एस एस टी पढ़ा, ठीक है ना, दोपहर में आपने वीडियोस देख के प्लस हार्डकोर स्टडी किया, इसका रिवीजन करना जरूरी नहीं तो आप भूल जाओगे आप Morning से दोपहर तक क्या पढ़े। तो उसका रिवाइज करना जरूरी है और एक घंटा लगता है, काफी हो जाता है रिवाइज करने में। जितना भी आपने पढ़ा होगा सिर्फ एक घंटा खाली देख लो, हाँ मैंने ये पढ़ा, हाँ ये वाला है, एक बार रीड कर लो, पढ़ा, चलो एक बार रीड कर लिया, पढ़ा, समझ में आ रहा है। तो इस प्रकार रिवाइज कर लेना, मैंने क्या क्या पढ़ लिया वो देख लिया, मुझे समझ में आ गया, मेरे ब्रेन को याद आएगा कि मैंने आज यहाँ यहाँ ये ये चीजें पढ़ी है, ये ये सब्जेक्ट्स पढ़ा हुआ है। तो आपका रिवाइज में एक घंटा चला जाएगा और इसमें कोई भी आपका मेंटल स्ट्रेस नहीं आएगा। समझ में आ गया? तो एक घंटा आपने रिवाइज कर लिया और रिवाइज में साइंस और एसएसटी जैसे मैंने बताया जो हमने Morning से लेकर दोपहर तक पढ़ा था वो आपको रिवाइज करना है, बस एक घंटा रिवाइज करना है। फिर आपको मैं ब्रेक दे रहा हूं, देखो कितना अच्छा है, ठीक है ना। अभी जस्ट ब्रेक लेके आया, एक ही घंटा रिवाइज किया, फिर से ब्रेक मिल रहा है, आराम से दो घंटे का ब्रेक है, चिल आउट करो, लंच उसमें डिनर कर लो, रात का टाइम हो गया साढ़े आठ नौ बजे तक जो भी आपका अच्छा लगे आपको डिनर कर लेना है। देखो जितना जल्दी डिनर करोगे उतना अच्छा डाइजेशन के लिए होता है, मैं बार बार बोलता हूँ ये चीज़। तो सात से नौ के बीच में आप डिनर कर लो, ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता है यार, पंद्रह बीस मिनट, ऐसा कोई परेशानी नहीं है, लेकिन एक टाइमिंग बिठा के रखो, उसमें कुछ जो मन को अच्छा लगे आपको, गेम्स खेलना, टीवी देखना, जो भी है आप कर लो ये ब्रेक में। लेकिन नौ जैसे ही बजेगा आप आ जाओ अपने घर में, और नौ से ग्यारह आपको अगेन एक हार्डकोर स्टडी करना है, और वो स्टडी में एक सब्जेक्ट जो हमारा रह गया है वो है दोस्तों मैथ्स, क्योंकि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मुझे ऐसा लगता है कि रात में करोगे तो ज्यादा बेनिफिट है। क्यों? क्योंकि रात में हमें आने लगती है नींद, और नींद को सबसे अच्छा तरीका है भगाने का जो कि है सॉल्व करना। तो जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारा ब्रेन एक्टिव रहता है और उस चीज के ऊपर फोकस्ड रहता है, क्योंकि हम सॉल्व कर रहे होते हैं, एग्जाम्पल सॉल्व कर रहे होते हैं, फैक्टराइज कर रहे होते हैं, ठीक है ना, प्लस माइनस ये वो, तो दिमाग हमारा जो है ना उसके जो वायरिंग्स होते हैं ना दिमाग में, वो हलचल करते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारी नींद जो है वो नहीं आती है। तो बस ज्यादा नहीं, दो घंटा आपको मैथ्स सॉल्व करना है, प्रैक्टिस जितना हो सके उतना सम्स, जितने एग्जाम्पल्स होंगे, प्रैक्टिस सेट होंगे जो हमने करवाए हुए वो सब आप कर सकते हो। साथ ही में अगर जहां पे भी अटक जाते हो हमारे वीडियोस खोल के बैठ जाओ, वीडियोस ले लो, साथ में पेन और नोटबुक ले लो, एक एग्जाम्पल लो, वीडियो को पॉज कर दो और उसको सॉल्व करो। जहां पे अटके वीडियोस खोल के देख लिया, हाँ राहुल सर ने नेक्स्ट स्टेप क्या बताया वो देख लिया, फिर वीडियो को पॉज कर लेना, फिर देखना। तो इस प्रकार से करते रहो तो आपको बहुत अच्छी तरीके से मैथ्स हो जाएगा। दो घंटा यहां पे दिया है मैंने, बस एक घंटा दोपहर में दिया है और दो घंटा Morning में, तो दो प्लस एक प्लस दो, टोटल पांच घंटे का स्टडी दे रहा हूं पूरे दिन में, और इतने सारे ब्रेक दे रहा हूं। मैं ये वीडियो देखने का टाइम कंसीडर नहीं कर रहा हूं, वो पढ़ाई नहीं है, वो तो आपका एक नॉर्मली समझ लो एंटरटेनमेंट ही हो रहा है, आप कंसेप्चुअल नॉलेज सीख रहे हो, लेकिन असली में पढ़ाई जो कर रहे हो दो प्लस एक प्लस दो, पांच ही घंटा टोटल में दिन में पढ़ रहे हो, और ये पांच घंटा पढ़ लोगे, ट्रस्ट मी गारंटी के साथ बोल सकता हूं कि नाइंटी परसेंट तो आपके आके ही रहेंगे।
बिल्कुल आएंगे, चाहे आप कोई भी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने फिफ्थ लिखा हुआ है, तो आप जानते होंगे कि एसएसटी उनको नहीं है, तो एसएसटी की जगह पे आपको ईवीएस वन, ईवीएस टू है और साइंस नहीं है, तो ये आपका मिला के हो जाएगा। सब्जेक्ट्स आप समझ जाना, ठीक है ना। बाकी सिक्स से लेके एट तक तो आपको पता है एसएसटी वगैरह होता है, तो ये चीज आपको समझना है, ठीक है। तो नौ से ग्यारह स्टडी कर लेना, मैथ्स की प्रैक्टिस कर लेना, वीडियोस हमारे देख के सब में प्रैक्टिस कर लेना। और last but not the least, जैसे ग्यारह बजा बुक्स बंद करो, बाजू में रखो, जो होगा कल होगा, इस प्रकार से मन में रखना है। हो गया, टाइम हो गया, अब मेरा सोने का टाइम है, ऐसा बोलने का, अब मेरा सोने का टाइम है, चाहे कुछ हो जाए मैं सोऊंगा। तो ग्यारह बजे चुपचाप जाके सो जाना, जो भी आप दूध वगैरह पी के सोते होंगे या फिर जो भी आप फॉलो करते होंगे आपके घर का जो रूटीन होगा, ग्यारह बजे आप सो जाओ। आप ग्यारह से सो रहे हो तो सीधा अगले दिन Morning में उठ रहे हो, छह घंटे का बेहतरीन नींद मिल रहा है एक स्टूडेंट को, छह से सात घंटा नींद बहुत अच्छा होता है। थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हो, इसको टेन थर्टी भी कर सकते हो, इलेवन थर्टी भी कर सकते हो, depending upon your need. If you want to become more topper, ninety five percent ला रहा है, थोड़ा टाइम इंक्रीज कर लो, यहाँ पे थोड़ा टाइम डिक्रीज कर लो, तो उसके हिसाब से आप एडजस्ट कर लेना और स्कूल्स का टाइमिंग भी एडजस्ट कर लेना। बेहतरीन टाइम टेबल बना के दिया है, इसको फॉलो कर लो, ये फॉलो कर लोगे डेफिनेटली टॉपर बन जाओगे, इतना मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं। तो इसी के साथ ये आज का वीडियो समाप्त होता है और उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। और कई सारे स्टूडेंट्स अगर इसको फॉलो कर लेते हैं तो जो मैंने सोचा है हमारे स्टूडेंट्स के लिए, जो आपने सोचा होगा अपने लिए, वो डेफिनेटली आप उसको अचीव कर पाओगे, ठीक है। तो कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ हमें कमेंट करना, वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। किस प्रकार के और वीडियोस आपको चाहिए, आपका सिलेबस तो पूरा कंप्लीट हो गया, जो बचा कुचा है वो तो हम डाल ही रहे हैं, हर चीज़ अवेलेबल है, इंग्लिश ग्रामर भी अवेलेबल है आप सभी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए, तो प्लीज़ चेकआउट कर लेना। हमने पूरा प्लेलिस्ट भी अरेंज किया हुआ है, तो जाके चेक करते रहो। कुछ भी डाउट है पर्सनली Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हमारा टेलीग्राम ग्रुप अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है वो तो ज्वाइन कर लो, link is given in the description box, वहाँ पे पीडीएफ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम दे रहे हैं, ठीक है। तो प्लीज़ आपसे जाते जाते यही बोलूंगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर जरूर से करना। हो सकता है ये, अ, जो टाइम टेबल है शेड्यूल की काफी लोगों को जरूरत हो, तो please share to the maximum people. First time हमारे चैनल पे आओ, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.